मुझ斯 This Sitting जोडों का दर्ध एक बहुत common problem में जोके हमारे मुलक में पायाजाता है हम ने देख hen में जादा common होता है असे कंपैट वक्तों के उसकी मेन वजभात यहOREक्वात यह ही के दूद पीने की टेंड सी हमारे मुलक में वैसे नही के पेशेंट दून पीना नहीं पीते, पसंद नहीं किया जाता और उसकी वज़ा से ये डेफिशेंसी डेवलप होती हैं ओवर अनुबर अफियर से, एक ये दो दिन की बाद नी क्रॉनिक लॉंग स्टेंडिंग डेफिशेंसी हो तो फिर पेशेंस स्टार्ट होती है खावतीन में जादे कामन होने की वज़ा ये है क्योंके वो प्रेगनेंसी के पाद मिल्टिबल बच्चे डिलिवरीज अगर हो तो उनका सारा स्केलेटन खातून की हडियों मेंसे निकल के बनता है अगर वो दूद नहीं ले रही या कोई कैल्चिन सप्लिमेंट नहीं ले रही तो वो सारे उनकी हड़ी रिजॉब होके और बच्चे की हड़ियां उससे बनती है तो इसलिए खावतीन में और जो माएं होती हैं उनमें खास पार क्योंकर ये प्रॉबलम ज़्यादा हमने देखिया मेन वज़वाद जिस तरह मैंने बताया कि दूद ना पीना कैल्चिन में वाटमिन डी की लॉंग स्टेंडिंग डेफिशिंसी हो तो इस वज़जे होती हैं पेशिंट्स हमर पास आते हैं दर्द के साथ हर जोड में दर्द होगा किसी एक स्पेसिफिक पॉइंट में नहीं लेकिन घुटनों और हिप जॉइंट में सबसे ज़दा होता है कूले के जोड में और हिप जोइंट में सबसे ज़ादा होता है क्योंकि चलने फिरने के लिए यही जोड जोड इस तमाल होते हैं इसलिए इन जोडों में तब दीनी जल्दी आती है बनिस्बत हाथों के वाज़ों है चलने फिरने में मसला खास वर भे घुटने की अंदरूनी साइड की उपर दर्द होना बैट के खड़े होते वक्त दर्द होना जिसका चलते हो जो ठीक हो जाए ये सारे साइंस हैं जी घुटने की आर्थराइटस डिवेलप होने के इसके लिए हम करिए सकते हैं कि आप इसको प्रिवेंट करें सबसे पहले यानि कि इसको होने ही ना दें होने ना देने के लिए आप अपना कैलशियम और वाइटमिन डी लेवल पूरा रखें उसमें दूद सिंपलिस्ट फॉर्म है अगर आप खुला दूद बजार से लेते हैं तो इसमें कैलशियम और वाइटमिन डी इतना होता है कि एक ग्लास पैडे से आपकी डेफिशेंसी पूरी हो जाती है रिक्वार्मिट पूरी हो जाती है अगर ग्रेड वान आई या स्टेज वान है हम उसको ये ड्वाइस करते हैं कि थोड़ी सी लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन्स करें लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन्स में पैरों भार जमीन पे ना बैठना नमाज हुए रा कुरसी पे बैठके पढ़ें वाश्रूम उपर इंग्लिफ वाला कमोड इस्तमाल करें इंडियन स्टाइल कमोड ना इस्तमाल करें सीडियां चड़ना अवोइड करें अस मच अस पॉसिबल और लंबे चोड़े चलने पिरने से जॉगिंग से परहेस करें यह उन पेशेंट्स के लिए हैं जिन में अलरेड़ी ऑस्ट्राइटिस डिवेलप हो चुका है घुटनों का स्टेज वान या स्टेज टू और हम चाहते हैं कि इनका ऑपरेश्टिव गैप हम बढ़ा दें जब जब इनका ऑपरेशन होना है उसमें हम टाइम फ्रेम बढ़ा दें तो यह वो प्रकॉशन जाएं यह वो तदाबीर हैं जो वो कर सकते हैं अपने एड़ के उपर और उससे इनका ऑपरेशन डिले हो सकता है सहत आपकी जिम्यदारी हमारी Dr. Akparnyazi Teaching Hospital